Hello students, welcome to the session. और uh, हम अपने Noun के टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे। और प्रीवियस वीडियो को जो हमने कंक्लूड किया तो हम लोगों ने ग्रुप ई को वहाँ पर डिस्कस किया। और ग्रुप ई को एक बार आप फिर से समराइज कर सकते हैं, वीडियो पॉज कर सकते हैं और डेफिनेटली आपने प्रीवियस वीडियो में किया भी होगा। आ, अब जब हम बात करने जा रहे हैं तो वो ग्रुप एफ है, एफ फॉर फ्रांस। और यहाँ पर हम लोग उन Nouns की बात करेंगे जो नंबर्स को डिनोट करते हैं और जो क्वांटिटी को डिनोट करते हैं, ठीक है। और अगर आप इसे कंपटीशन के पर्सपेक्टिव से देखें तो काफ़ी क्वेश्चंस आपको अपने नोट्स में दिखाई पड़ जाएँगे। और जब आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तब भी आपको ये क्वेश्चंस दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। नंबर्स को डिनोट करने वाले जो Noun है वो एक्चुअली मैंने तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है और इनको मैंने ए बी सी, आगरा, बॉम्बे, कलकत्ता नहीं मार्क किया हुआ, ठीक है। तो जैसे अब ये डजन वाला एक ग्रुप है, ट्वेल्व को दिखाता है, हंड्रेड, थाउजेंड जानते हैं किसको दिखाएगा ये, और पेयर है। और हमारे पास तीन और है, स्टोन, ग्रॉस एंड स्कोर। अगर आप ग्रॉस को एक एडजेक्टिव ले लें तो इसका मीनिंग अलग है। जीडीपी में आप सुनते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो वहां पर ये अलग इसका मीनिंग है। यहाँ पर हम इसको Noun की तरह यूज कर रहे हैं। आप क्रिकेट में या फुटबॉल में आप पूछते हैं स्कोर कितना हो गया, तो इसका मीनिंग अलग है। लेकिन जब हम इसको आ, मतलब आ, बोलते हैं कि Nouns में जब नंबर दिखाता है तो इसका मतलब क्या है वो हम चेक करने जा रहे हैं। और इंटरेस्टिंगली इन तीनों के यूजेज बड़े अलग हैं। और ये डजन, हंड्रेड, थाउजेंड वाला तो काफ़ी क्वेश्चन पे पूछा जाएगा आपसे और आप इसको देखेंगे, ठीक है। और फिर हमारे पास क्वांटिटी को डिनोट करने के लिए कुछ Nouns हैं, किलोग्राम एंड लीटर, तो इनको भी हम देखेंगे और आ, इनका रिलीवेंस क्या है, इनकी प्रासंगिकता प्रासंगिकता क्या है कंपटीशन को लेकर, आ, वो तो हम तभी बेटर इवेल्युएट कर सकते हैं जब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करें। बट एज ऑफ नाउ क्योंकि हम अपने फाउंडेशन को बिल्ड कर रहे हैं तो फाउंडेशन बिल्डिंग हमारी जो है बहुत अच्छी होनी चाहिए, हमारा बेस बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है ना। Dozen, hundred, thousand, million and billion ये यूज किया जाए या इनको यूज किया जाए, डजन्स, हंड्रेड्स, थाउजेंड्स, मिलियंस या बिलियंस यूज किया जाए, ठीक है। तो डजन और डजन्स, मैं इस चीज को बोलता हूँ डजन और डजन्स, डजन और डजन्स में से हम किसका यूज करेंगे, और आ, इसको एक चीज को लेके चलते हैं और हम इसको किसी भी केस में अप्लाई कर सकते हैं। नाउ जब हम डजन, हंड्रेड और नॉर्मल, इससे पहले एक नॉर्मल जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है वो ये है, अगर मैं लिखता हूँ वन बॉय, तो बॉय एक Noun है और ये बॉय किसी नंबर को डिनोट नहीं करता, आठ, दस, ग्यारह, बारह को डिनोट नहीं करता, लेकिन डजन जो है ट्वेल्व को डिनोट करता है। और जैसे ही मैं यहाँ पे जो डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव है वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, जैसे ही मैं वन को रिप्लेस करता हूँ टू से, तो मुझे बॉय को बॉयज करना पड़ेगा।
ठीक है, ये। और ध्यान दीजिएगा बॉय जो है एक्चुअली एक Noun है और डजन भी एक Noun है, हंड्रेड मिलियन बिलियन ये भी Noun है, ठीक है। तो जब हम वन लिखते हैं तो जो Noun आएगा वो सिंगुलर में आएगा, लेकिन जब हम टू लिखते हैं तो Noun जो है प्लूरल में आएगा। This is what we normally understand, ठीक है। अब ये रूल जो है इन इस कैटेगरी में अप्लाई नहीं होगा। तो कब, जब हम यूज करने जा रहे हैं लेट्स से डजन, डजन यूज करने जा रहे हैं, और कब हम यूज करने जा रहे हैं डजन। और जब मैंने आपसे बोला कि ये रूल अप्लाई नहीं होगा डजन, हंड्रेड, मिलियन, बिलियन के केस में, तो इसका मतलब ये है अगर मैं लिखता हूँ वन बॉय तो वन लिखूंगा तो बॉय लिखूंगा, और अगर मैं डजन लिखूं तो यहाँ पर डजन लिखूंगा। अब अगर मैं अपने डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव को वन से ज़्यादा कर लेता हूँ, two three four five six any number greater than one, ठीक है, वो मैं यूज करता हूँ, तो और जो Noun आएगा वो प्लूरल फॉर्म में आएगा। लेकिन अगर मैं डजन लिखूंगा तो ये डजन ही रहेगा, इसको हम डजन्स नहीं करेंगे, क्योंकि नॉर्मली हम जानते हैं टू लगाएंगे तो टू बुक्स बोलेंगे, फाइव लगाएंगे तो फाइव ट्रेन्स बोलेंगे, तो लेकिन dozen, hundred, thousand, million, billion, trillion, ये जो Noun जो नंबर दिखाते हैं इस केस में ये रूल अप्लाई नहीं होगा। तो ये जो है कंफ्यूजन का एरिया ये वाला है, क्योंकि नॉर्मल समझ जो हमारी है वो ये है, अगर वन लगाएंगे तो Noun सिंगुलर आएगा, तो डजन वाले केस में वन डजन तो सही साउंड पड़ता है, लेकिन अगर टू के साथ बॉय लगाया जाए, बॉय बॉय लगाया जाए तो गलत होगा, लेकिन जब अगर हमने डजन्स कर दिया तो वो इनकरेक्ट हो जाएगा। तो इसी चीज को मैंने फॉर्मली आपके लिए अरेंज कर दिया है, इसको समझिएगा और ये क्या कॉन्सेप्ट है। तो वन बॉय टू बॉयज, लेकिन वन डजन और टू डजन ही रहेगा। तो हम फिर डजन्स का यूज कब करेंगे, इसको बड़ा इंटरेस्टिंग है पार्ट ये, इसको समझिएगा, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को जब मैंने डिस्कस किया है अपने बैचेज में तो स्टूडेंट्स को काफ़ी कंफ्यूजन सा रहा है। तो आप इस कंफ्यूजन से कहीं ओवरकम ना हो जाएं, कहीं आप डर ना जाएं, इसलिए इस चीज़ को देखिएगा ना। अब हम इसको फॉर्मली स्टार्ट करते हैं के साथ यदि डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव का यूज किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज नहीं किया जाता, इनमें एस नहीं लगाया जाता, ठीक है, इनको हम प्लूरलाइज नहीं कर सकते, ठीक है। यदि definite numeral adjective more than one का यूज ना किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज किया जाता है। मतलब वन टू थ्री फोर फाइव के साथ आएंगे तो डजन ही आएगा, लेकिन अगर वन टू थ्री फोर फाइव नहीं आया तब हम क्या लगाएंगे, तब हम लगाएंगे डजन्स, और फिर इसके साथ हम लोग ऑफ का यूज करेंगे। जैसे आप देखेंगे यहां पर कुछ हम चीजों को समझेंगे। अब वन डजन, फाइव डजन, अगर आ, इसके साथ इसको देखिएगा के साथ अगर definite numeral adjective one two three four five का यूज किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज नहीं किया जाता, तो हम यहाँ पर आ, ये दोनों करेक्ट हैं। लेकिन अगर नंबर का यूज ना किया जाए तो हम इन्हें प्लूरलाइज करते हैं, जो आपको ब्लू कलर में दिखाई पड़ेगा और ग्रीन कलर में दिखाई पड़ेगा कि फिर उस केस में इनके साथ ऑफ का यूज किया जाता है।
तो आपके पहले तीन एक्सप्रेशन सही है। तो अगर हमने नंबर लगा दिया तो फिर एक तो ऑफ का यूज नहीं होगा और यहाँ पर एस का यूज नहीं होगा, तो ये ऐसे लिखा जाएगा फाइव डजन बुक्स। तो इस केस में आपके पास आ, ये सही है, फर्स्ट एक्सप्रेशन सही है, सेकंड सही है, थर्ड सही है और फोर्थ इनकरेक्ट है। ठीक है, आ, दर्जनों किताबें, डजन्स ऑफ बुक्स, दर्जनों किताबें, फाइव डजन बुक्स, पांच दर्जनों नहीं, पांच दर्जन, और वन डजन एक दर्जन। ठीक है ना, अब ऐसा नहीं है, और जो बाद में Noun आएगा वो प्लूरल किया जाएगा। Noun डिनोटिंग नंबर जो Noun को डिनोट करते हैं, सॉरी Nouns जो नंबर को डिनोट करते हैं, Nouns जो नंबर को डिनोट करते हैं, जैसे कि हमारा dozen, hundred, thousand, million, billion, trillion भी लगा सकते हैं। आप प्रैक्टिकल यूजेज में ट्रिलियन का यूज कम किया जाता है तो मैंने यहाँ लिखा नहीं है, लेकिन हाँ इस कैटेगरी में वो भी है। तो इसको समराइज किया जाए अगर, और अभी हम कुछ एग्जाम्पल्स और देखेंगे। आ, तो अगर डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव है तो इनको प्लूरल नहीं किया जाएगा, इनके बाद जो Noun आएगा उसे प्लूरल किया जाएगा। लेकिन अगर नंबर नहीं है तो फिर हम लोग ऑफ का यूज करेंगे और फिर प्लूरलाइज करना पड़ेगा। वन टू थ्री फोर फाइव डजन, लेकिन अगर वन टू थ्री फोर फाइव ना आ जाए तो डजन्स ऑफ, और उसके बाद हम जिस Noun को यूज करना चाहते हैं, dozens of books, dozens of trains, dozens of teachers, dozens of cars, ऐसे लगा सकते हैं। लेकिन ये स्ट्रक्चर गड़बड़ हो जाएगा, तो ये वाला तो इनकरेक्ट है और हम इसको जो सही करेंगे वो इस तरीके से सही करेंगे। तो आई होप के आठ मिनट के इस वीडियो में आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अब हम आगे चलते हैं। नाउ आ, इसको देखिएगा, समझते हैं। फाइव डजन डेफिनेट नंबर आ चुका है तो फिर एस का यूज नहीं किया जाएगा, तो ये सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट है और हम यहाँ से एस को हटा देंगे और सही सेंटेंस होगा she has five dozen books. ठीक, नेक्स्ट लेते हैं फाइव थाउजेंड थाउजेंड्स बुक्स। अगर डेफिनेट नंबर का यूज किया गया है तो आप जो है एस का प्रयोग इन Nouns में नहीं करेंगे, तो ये सेंटेंस आपका इनकरेक्ट होगा और यहाँ पर जो हम लगाएंगे वो लगाएंगे फाइव थाउजेंड बुक्स। बहुत ही स्लो पेस पे आप इस चीज को समझिएगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैनिक मत करिएगा क्योंकि पैनिक से ही एरर्स हो जाएंगे आपकी। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं, she has dozen of books. Now dozen के साथ किसी भी नंबर का हमने यूज नहीं किया है तो जो ऑफ का यूज है वो तो करेक्ट है, ऑफ बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन इस केस में डजन को प्लूरलाइज किया जाएगा तो ये सेंटेंस आपका इनकरेक्ट है और इसे हम करेंगे she has dozens of books, उसके पास दर्जनों किताबें हैं। ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं, thousand of books were damage in the rain. Thousand के साथ डेफिनेट नंबर वन टू थ्री फोर फाइव का यूज नहीं किया गया है तो ऑफ का यूज तो सही है, ऑफ तो सही लगा है, लेकिन इस केस में इसको प्लूरलाइज किया जाता है तो ये सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट है और हम लिखेंगे thousands of books were damage in the rain.
ठीक है, अब हम आते हैं there are million of stars in the sky. क्या यहाँ पर किसी डेफिनेट नंबर 1 2 3 4 5 का यूज किया गया है? नहीं किया गया है। तो जो ऑफ का यूज है बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन अगर इनके साथ नंबर्स का यूज नहीं किया जाएगा तो हम इनको प्लूरलाइज करेंगे। तो जो एरर है वो ये है कि यहाँ पर मिलियन के प्लेस पर हमें मिलियंस का यूज करना पड़ेगा। ठीक है, तो आई होप ये आपको समझ में आ गया। अब हम आते हैं पेयर पे। अब जैसे आ, आगे दिखाई पड़ रहा होगा यूज विद ऑफ, तो अभी हम लोगों ने लिखा one dozen books, let's say one dozen books, हम वन पेयर बुक्स नहीं लिख सकते। तो ये आ, पेयर का यूज डजन, हंड्रेड, थाउजेंड से डिफरेंट कैसे है इसको हम देखेंगे। और पेयर का यूज कहाँ किया जाता है उन चीज़ों का आ, जो कि जुड़ी हुई होती है। जैसे कि हम लोगों ने ग्रुप ए में देखा, ट्राउजर्स है, शूज है, सॉक्स है, ड्रेसिंग्स है, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं, सीजर्स है, टोंग्स है, फॉरसेप्स है, ट्वीजर्स है। ये हम लोगों ने ग्रुप ए में देखा जहाँ पर हमने पेयर ऑफ का यूज किया। तो अब हम इसको और कंक्रीट कर लेते हैं और इसको बेटर कर लेते हैं इस अंडरस्टैंडिंग को, लेकिन इससे पहले डजन वाला पार्ट जो है आ, होना चाहिए। तो इसका डजन के साथ हम यूज ऑफ का यूज करते हैं, लेकिन फिर जब हम लिखते हैं तो हम फिर जो एक्सप्रेशन लिखा जाता है वो है डजन्स ऑफ बुक्स। ठीक है, आ, ये लिखा जाएगा। तो डजन के साथ हम लोग डेफिनेट नंबर का यूज कर सकते हैं, पेयर के साथ भी हम यूज कर सकते हैं, लेकिन पेयर को हम बगैर ऑफ के यूज नहीं कर सकते। डजन का यूज ऑफ के साथ भी किया जा सकता है, ऑफ वाले केस में इसको प्लूरलाइज किया जाएगा। और अगर हमने डेफिनेट नंबर लगाया है तो डजन और थाउजेंड और हंड्रेड को या मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन को हम लोग प्लूरलाइज नहीं करेंगे अगर वो डेफिनेट नंबर एक से ज़्यादा हो तो। तो पेयर को हम थोड़ा अलग तरीके से सीखेंगे, लेकिन इससे पहले डजन वाला केस जो है वो हमें क्लियर होना चाहिए, जो अभी हम लोगों ने इन कुछ एग्जाम्पल्स में देखा है। ठीक है, तो आ, मैं इसको यहाँ से इरेज कर देता हूँ और हम इसको समझते हैं। पेयर यूज विद ऑफ, ठीक है ना, आप पेयर के साथ यदि डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव का यूज किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज नहीं किया जाएगा। ऑफ कोर्स वन है तो वन के साथ तो बॉय ही लिखा जाता है, वन के साथ बॉयज नहीं लिखा जा सकता। तो यहाँ पर she has one pair of jeans, हम कभी ये नहीं बोलते she has one jeans, she has one pair of jeans या she has a pair of jeans. आएगा यूज ये ऑफ के साथ ही होगा। ठीक है नाउ डजन के केस में क्या था, अगर वन है तो डजन है और अगर टू है तब भी डजन ही रहेगा, लेकिन ऐसा पेयर के केस में नहीं होगा। पेयर के केस में यदि डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव एक से ज्यादा का यूज किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज किया जाता है, इनको हम प्लूरलाइज करते हैं। जैसे आ, अब हमने फाइव लगाया, फाइव पेयर्स लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर फाइव के साथ डजन आए डजन आए फाइव डजन बुक्स, वहां पर ऑफ नहीं आएगा और डजन को प्लूरल नहीं किया जाएगा। बहुत आराम से सोच समझ के, आ, क्योंकि आपको बार बार एक ही हर चीज़ों को, आ, एक ही कॉन्सेप्ट को कई बार नहीं सीखना है, एक ही कॉन्सेप्ट को पहली बार में ही ढंग से सीखने की कोशिश करनी है। हो सकता है पहली बार में समझ में ना आए, things might take some time, but definitely हमें अपना गिव अप नहीं मारना है, वी हैव टू परसिवियर, ठीक है। तो पेयर के साथ में अगर आ, आ, एक तो ऑफ का यूज होगा, वो हमने क्लियर कर लिया, और दूसरा वन है तो प्लूरल नहीं करेंगे, और अगर वन से ज़्यादा है तो इसको प्लूरलाइज किया जाएगा, इसको प्लूरल में यूज किया जाएगा, ठीक है ना। आ, यदि डेफिनेट नोमिनल एडजेक्टिव का यूज ना किया जाए तो इन्हें प्लूरलाइज किया जाता है। अब डजन के साथ चलिएगा, डजन के साथ अगर हम five two four six seven one ना लगाएं तो हमने क्या लगाया था, डजन्स लगाया था, dozens of books, dozens of cars. Same चीज यहाँ अप्लाई होगी। अगर हम नंबर ना लगाएं तो हमें इसको प्लूरल करना पड़ेगा। कभी भी हम नहीं बोल सकते she has pair of jeans. अगर पेयर बोलना है तो या तो वन लगाइए या फिर वन लगाइए या फिर आप आ, ए का यूज कर लीजिए, ठीक है। तो अगर नंबर है तो भाई वन है तो सिंगुलर आएगा पेयर, और अगर वन से ज़्यादा है तो प्लूरल आएगा। तो आ, फिर से आ, अभी हम इसको और कंपेयर कर सकते हैं। आ, अगर हम लिखें वन डजन तो ठीक है, अगर हम लिखें टू डजन तो ठीक है, लेकिन पेयर के साथ लिखें तो टू पेयर्स ऑफ लगाना पड़ेगा, वो अलग बात है, और वन लग गया तो फिर डजन के साथ ऑफ नहीं लगेगा, ये भी हम देख चुके हैं। और अगर वन लिखें तो वन पेयर लिखा जाएगा, ठीक है। तो आप इस कॉन्सेप्ट को बहुत आराम से सीखिएगा, रश करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आ, रश करने से सारे काम जो हैं गलत हो जाएंगे। तो आ, पेयर वाले कॉन्सेप्ट को हमने सीख लिया, तो चलिए देखते हैं। आ, वन पेयर के साथ वन का यूज हुआ है तो पेयर को सिंगुलर फॉर्म में यूज किया जाएगा, पेयर्स नहीं आएगा। लेकिन अगर फाइव एक से ज़्यादा है नंबर तो फिर पेयर्स का यूज करेंगे, और अगर नंबर यूज ना किया जाए तो हम पेयर्स का यूज करेंगे। तो तीनों जो एक्सप्रेशन है तीनों करेक्ट एक्सप्रेशन हैं, आपके सामने करेक्ट होने का आ, साइन भी यहाँ पे आ चुका। तो क्या यही चीज डजन के कॉन्सेप्ट, डजन के साथ भी अप्लाई होती है? नहीं है। डजन को देखते हैं। आ, डजन के साथ हंड्रेड, हमने हंड्रेड ले लिया है यहाँ पे, डजन में अगला एग्जाम्पल जो है आ, डजन का आ जाएगा। तो पहले हंड्रेड पे आते हैं, अब तो आपको दिखाई पड़ ही गया है, चलो देखते हैं। अगर Noun नहीं है तो हंड्रेड्स आएगा और ऑफ लगाना पड़ेगा। पेयर के केस में वन है टू है तब भी ऑफ लगाना पड़ रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर फाइव या फोर या वन या टू लगा दिया तो फिर हमें ऑफ नहीं लगाना है और हंड्रेड को प्लूरल नहीं करना है। तो इस केस में गड़बड़ क्यों है? क्योंकि यहाँ पे एस लगा हुआ है और एक तो हंड्रेड, इसे हम क्या करेंगे, फाइव हंड्रेड बुक्स ये वाला करेंगे, फाइव हंड्रेड ऑफ बुक्स भी नहीं कर सकते, यहाँ पे ऑफ गलत है। तो यहाँ पर ये दोनों ये सेंटेंस और सेंटेंस नहीं, ये स्ट्रक्चर और ये स्ट्रक्चर जो है इनकरेक्ट है।
ठीक है, अब हम डजन के साथ चलते हैं। डजन्स ऑफ ट्रेन्स सही होगा, फाइव लगा दिया तो डजन्स नहीं आ सकता और फिर ऑफ नहीं आ सकता। अगर फाइव लग गया, वन टू थ्री फोर फाइव लग गया तो फिर ऑफ का यूज नहीं होगा, तो फिर हमारा ये सही है, आ, ये वाला सही है और ये सही है, आ, बीच के जो दोनों हैं वो इनकरेक्ट है। तो ये मैंने आपको समराइज कर दिया पेयर और डजन में क्या अंतर है, इनके यूजेज कैसे किए जाते हैं। और अब इसको लेकर कोई भी एरर आपको आ, मतलब आ, अगर आप एनकाउंटर करते हैं कोई ऐसी एरर तो आपके कॉन्सेप्ट को मैंने क्लैरिफाई किया, आप इसको सीख सकते हैं। ठीक है, आ, एक क्वेश्चन है, आ, जब मैं ये नोट्स बना रहा था तो किसी स्टूडेंट ने मुझसे पूछा एंड आई थॉट कि चलो यहाँ डिस्कस कर लेता हूँ। Can you imagine that she has thirty five, अब थर्टी फाइव के साथ आ गया तो पेयर नहीं आएगा, फिर यहाँ पर क्या आएगा, पेयर्स आएगा। ठीक है, लेकिन अगर मान लीजिए एक अलग अलग expression, she has thirty five, let's say she has thirty five dozen books. अगर डजन होता तो डजन प्लूरल में नहीं जाता, हंड्रेड है, थाउजेंड है, मिलियन है, बिलियन है, ट्रिलियन है, ये प्लूरल फॉर्म में नहीं जाए। तो आ, ये वाला पार्ट हम लोगों ने अब तक कंप्लीट किया और केवल सेवनटीन मिनट्स अब तक हमको लगे। नाउ अब हम आते हैं स्टोन पर। अब स्टोन तो आपका होगा सर पत्थर होता है, बिल्कुल पत्थर होता है, और आ, लेकिन जब हम ये इसकी नंबर डिनोट कराते हैं या कुछ क्वांटिटी डिनोट कराते हैं तो ये एक्चुअली इनफैक्ट ये क्वांटिटी को डिनोट करता है। ग्रॉस और स्कोर जो है वो नंबर को डिनोट करते हैं। ठीक है, आ, तो फोर्टीन पाउंड्स या सिक्स पॉइंट थ्री फाइव किलोग्राम्स बहुत ज़्यादा यूज में नहीं किया जाता। तो अब आप अगर वन लगाएं तो स्टोन आएगा और अगर टू लगाएं तब भी स्टोन आएगा, क्योंकि इसका कोई प्लूरल नंबर जब ये क्वांटिटी को डिनोट करता है तो नहीं है। ठीक है, तो ही weighs over fifteen stone, ten and half stone, thirteen stone, stones नहीं करना है। She is trying to lose a stone. अब यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि वो पत्थर खोने का प्रयास कर रही है, वो करीब साढ़े छः किलो वजन अपना कम करने का प्रयास कर रही है। मेरा वजन जो है करीब दस और साढ़े दस स्टोन है, तो साढ़े दस का मतलब कितना हो गया, six point three five, sixty three तो टेन हो गया, और इसका आधा लगा लीजिए तो अराउंड सिक्सटी सिक्स किलोग्राम्स मेरा वेट है, सिक्सटी सिक्स किलोग्राम्स। तो लिखने के तरीके हैं। और जैसे ही हम लिखते हैं ना one two three four five, five के बाद जो नाउन आता है उसे हम प्लूरलाइज करते हैं। Fifteen boys, fifteen trains, fifteen cars, fifteen teachers, fifteen girls, fifteen students, fifteen boys, लेकिन fifteen stone, thirteen stone, twelve stone लगाया जाएगा, ट्वेल्व डजन लगाया जाएगा, लेकिन ट्वेल्व पेयर्स लगाया जाएगा। ठीक है ना। अब हम आते हैं ग्रॉस पे। ग्रॉस का एज एन एडजेक्टिव मतलब होता है टोटल, कंप्लीट।
लेकिन नंबर्स को डिनोट करने के लिए 144 बारह दर्जन को दिखाता है ये। और इसका जो प्लूरल नंबर आपको दिखाई पड़ रहा होगा वो ग्रॉस है, ग्रॉस ही है। और इसके साथ जो आपका यूज है, आप इतना यूज पे मत जाइएगा कि मतलब ऑफ कहाँ कहाँ आता है कहाँ कहाँ नहीं आता है। वो फर्स्ट अटेम्प्ट जब आप कर रहे हैं तो आप इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करिएगा, पहले इनको इस पर ध्यान दीजिएगा क्या इनको प्लूरलाइज किया जाता है या नहीं किया जाता, ठीक है। तो ग्रॉस को हम नहीं करते। टू ग्रॉस ऑफ कैंडल्स कितनी बात कर रहे हैं, 288, 288 कैंडल्स हमारे पास हैं। अब हम लिख सकते हैं टू, टू एटी एट कैंडल्स भी लिख सकते हैं, और इनफैक्ट जो टोटली कॉम्प्रिहेंसिव लैंग्वेज है उसमें 288 ही बोला जाएगा, ठीक है। तो अब हमने लिखा इसको, अब आपने देखा टू ग्रॉस, तो इसे ग्रॉसेज मत कर दीजिएगा क्योंकि ग्रॉस का जो प्लूरल नंबर है वो ग्रॉस ही है, ठीक है ना। स्कोर का मतलब जो होता है आ, क्रिकेट में अलग है, फुटबॉल में अलग है। जब ये Noun नंबर को दिखाता है तो 20 या 20 के आसपास होता है, ठीक है। और इसका भी प्लूरल नंबर जो है स्कोर है। तो आ, स्कोर ऑफ कार्स, बीसियों कार मतलब करीब 20 के कार जो 20 के आसपास जो कार जो है बाहर पार्क की थी। The biblical age of three score, अब थ्री के साथ वैसे तो जो Noun लगाते हैं वो आएगा प्लूरल नंबर में, लेकिन इस लेकिन आ, स्कोर का जो प्लूरल नंबर है वो स्कोर ही है। तो थ्री स्कोर कितना हो गया, three into twenty sixty and ten seventy. तो बाइबल में माना गया है कि मतलब जो एज है वो हम लोगों की सत्तर साल है, ठीक है ना। तो क्या सर आ, अभी आपने पढ़ाया हमको स्टोन और ग्रॉस, इनका कभी भी प्लूरल नंबर नहीं लगाया जाएगा, आ, कभी नहीं लगा सकते हम लोग, ठीक है। और तो सर क्या यही चीज स्कोर में भी अप्लाई होती है? स्कोर का प्लूरल नंबर नहीं लगा सकते हम लोग। देखेंगे स्कोर के यूजेज थोड़े अलग हैं। अगर हम बोलते हैं ग्रॉस ऑफ तो ग्रॉस ऑफ ही रहेगा, लेकिन जब हम बोलते हैं बाय द स्कोर, कुछ इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस हैं और टाइम एंड अगेन स्टूडेंट पूछते हैं सर हम प्रेप को कैसे याद करें, और मैं हर बार बोलता हूं कि प्रेपोजिशन को लर्न करने का सबसे अच्छा तरीका है इनके क्वेश्चंस को देखा जाए। अब आप आ, अगर पूछेंगे सर यहाँ पे क्या लॉजिक है, ये प्रेपोजिशन क्यों आई है, प्रेपोजिशंस के जो एक्सप्रेशंस होते हैं फिक्स होते हैं। तो आ, ये अगर आप प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन ज़्यादा सॉल्व करें आ, या आप थ्योरेटिकल वीडियोस देखें तो आपको काफ़ी समझ में आएगा। तो व्हेन आई से अब ये इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस हैं बाय द स्कोर या स्कोर्स ऑफ समबडी समथिंग या समबडी और लॉट ऑफ पीपल और थिंग्स, ये आएगा। तो आ, वो अलग आप है, ग्रॉस सीख लिया आपने, स्टोन सीख लिया और स्कोर सीख लिया। अब बाय द स्कोर जैसे कि friends came to help by the score, मित्र जो है बड़ी संख्या में सहायता के लिए आए। Amit success brought imitators by the score, Amit की सफलता से जो नकलची है काफी बड़ी संख्या में आए। एक व्यक्ति सफल हो गया तो उस जैसा काम कई लोग करते हैं। ना scores of something and somebody, इस केस में ऐसा ही आता है ये, जैसे scores of victims were killed, बीसीओ, बीसीओ मतलब नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे काफी लोग जो है मारे गए, ठीक है।
तो हम लोगों ने स्कोर को देख लिया, ग्रॉस को देख लिया, स्टोन को देख लिया, पेयर को देख लिया, और हम लोगों ने dozen, hundred, thousand, million, billion, trillion लिखा नहीं है, लेकिन देख लिया उनको। तो इस समय 22 मिनट्स के वीडियो में आपको ये पार्ट जो है समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट पार्ट पे जब हम चलते हैं तो नेक्स्ट पार्ट में हमारा लीटर और किलोग्राम है, Nouns डिनोटिंग क्वांटिटी। क्वांटिटी तो खैर एक्चुअली जो आपका आया था स्टोन, वो भी क्वांटिटी दिखाता है और उसका यूज मैंने वहाँ किया ना। आ, एक पार्ट आपको स्पेलिंग में लेकर दिखाई पड़ेगा। ब्रिटिश इंग्लिश में जो लीटर लिखा जाता है उसमें आर ई लिखा जाता है, अगर आप ध्यान से देखें, आ, लेकिन अमेरिकन इंग्लिश में ई आर लिखा जाता है। सिमिलरली किलोग्राम और ब्रिटिश में हम किलोग्राम यूज करते हैं, ब्रिटिश में किलोग्राम का यूज भी किया जा सकता है। तो किलोग्राम दोनों सही है, ये वाला भी सही है और ये वाला भी सही है, लेकिन अगर क्योंकि हम ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करते हैं तो हमको L I T R E follow करना है, L I T E R follow नहीं करना। तो आ, थोड़ा सा एक एडिशनल पार्ट जो मैं आपको सिखा रहा हूँ वो इन दो वर्ड्स को लेकर है, प्रोग्राम एंड प्रोग्राम। अब मैं, और भाई आज का प्रोग्राम क्या है, तो अमेरिका में पूछोगे व्हाट इज द प्रोग्राम, आप ब्रिटेन में पूछोगे व्हाट इज द प्रोग्राम। तो ब्रिटिश इंग्लिश में अगर प्रोग्राम का यूज किया जाएगा ब्रिटिश इंग्लिश में, तो ये जनरली जो है कंप्यूटिंग, सब सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, कंप्यूटर प्रोग्राम में आता है। लेकिन अगर आपका कुछ कार्यक्रम है तो आप ये लगाएंगे। अमेरिकन इंग्लिश में ये वाला आता है। तो ये वाला पार्ट थोड़ा सा, ये तो मैंने एडिशनल सिखा दिया। अभी हम किलोग्राम और लीटर पे जा रहे हैं, उनके बारे में हम लोग बातें करेंगे अभी, ठीक है। और छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट्स हैं, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स को आपको सीखना है। आ, वीडियो भी बहुत लेंथी नहीं बना रहा हूँ मैं इस नाउन के टॉपिक में, क्योंकि थ्योरेटिकल बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। लीटर और किलोग्राम आ, इनका जो यूज है वो ऑफ के साथ किया जाएगा, जैसा पेयर का किया गया, ग्रॉस का किया गया, ठीक है। One kilogram of rice potatoes, one two kilograms of rice potatoes, simple है, ऑफ के साथ आएगा। अगर डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव है तो वन है तो सिंगुलर नंबर आएगा, और अगर टू है तो प्लूरल नंबर आएगा। वन लीटर, टू लीटर्स। अब टू लीटर ऑयल नहीं बोलना है, दो लीटर तेल हिंदी में हम बोल सकते हैं, दो किलो आलू हम खूब बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में टू किलोग्राम्स ऑफ पोटैटोज ही बोलना पड़ेगा। दो किलो चावल आप बोलते हैं तो टू किलोग्राम राइस मत बोलिएगा, टू किलोग्राम्स ऑफ राइस है। जो फॉर्मल लैंग्वेज है और जो एक्सेप्टेबल फॉर्म ऑफ इंग्लिश है उसमें ये लिखा जाता है। और आ, यहाँ पर आ, ऐसे ही आएगा। अब आप कहोगे लीटर्स ऑफ ऑयल, लीटरों तेल, किलो भर किलो आलू, वो यहाँ पे आ, किलोग्राम और लीटर बगैर नंबर के नहीं आएंगे। डजन आ सकता है, डजन्स ऑफ बुक्स, लेकिन लीटर्स ऑफ मिल्क हम नहीं बोल पाएंगे, लीटर्स ऑफ ऑयल हम नहीं बोल पाएंगे। बस ये ऐसे ही आता है। वन है तो ये नाउन कैसा आएगा, सिंगुलर आएगा। अगर डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव एक से ज़्यादा है तो ये हो जाएगा प्लूरल में चला जाएगा और ये हो जाएगा टू किलोग्राम, ठीक है ना।
अब इस पूरे ग्रुप की जो हम समरी करेंगे आ, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। समरी क्या है, डजन को साथ देखिएगा, one dozen, five dozen, dozen of books, ठीक है। अब पेयर को देखिएगा, अगर वन है तो सिंगुलर है और अगर वन से ज़्यादा है तो पेयर्स किया गया और ये ऑफ में ही लगाया गया, और नंबर नहीं आया तो हमने पेयर्स लगाया। समरी पर बना रहा हूँ इसकी। अब हम आते हैं वन लीटर पे। स्टोन ग्रॉस को मैंने इसमें नहीं लिया है और स्टोन ग्रॉस, स्टोन हो गया, ग्रॉस हो गया और स्कोर, इसको यहाँ नहीं लिया। लीटर का प्रयोग जो है अगर वन है तो लीटर और अगर टू है तो लीटर्स, और ऑफ के साथ ही यूज किया जाएगा। अगर हम लगा दें किलोग्राम्स ऑफ राइस नहीं है, ऐसा लिखा नहीं जाएगा, और लीटर्स ऑफ मिल्क नहीं लिखा जाएगा। तो ये हमारी जो समरी है आ, ये इस वाले ग्रुप की है आ, जिसको हमने ग्रुप एफ में पढ़ा। तो अब आप थोड़े से आ, पहले की पहले की तुलना में थोड़ा सा बेटर पॉइज्ड है, बेटर और अच्छी तरीके से रेडी है आ, इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट ग्रुप जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो ग्रुप जी है, और इसमें जो हम पढ़ेंगे आ, इस केस में आ, जो Nouns है, एक्चुअली जो Nouns ये आए आपके पास नाइन दिखा रहा हूँ मैं, आ, इनको अगर मैं सिंगुलर फॉर्म में यूज करता हूँ, सिंगुलर फॉर्म में यूज करता हूँ तो इनके दो मीनिंग्स हैं। लेकिन अगर इनको प्लूरल फॉर्म में यूज करूँ, जैसे फोर्सेज, जैसे आ, आ, फीट, अगर मैं बोलता हूँ फीट तो आप कहोगे सर फुट के दो मतलब क्या होते हैं, पैरी मतलब होता है, यही इस, इस ग्रुप की ब्यूटी है, ठीक है। प्यूपिल, तो आप कहोगे सर क्या प्यूपिल्स भी आता है? अधिकतर स्टूडेंट जो है वो कहेंगे क्या प्यूपिल्स आता है सर? बिल्कुल आता है, और इस ग्रुप को भी अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। तो दो ग्रुप हम डिस्कस करेंगे इस, इस वीडियो में। आ, हमने आ, ग्रुप अभी किया एक, और अब हम ग्रुप आ, जी कर रहे हैं, जिसमें सिंगुलर नंबर में आपके दो मीनिंग है और प्लूरल नंबर में केवल एक मीनिंग है। बड़ा इंटरेस्टिंग है और आप इसको एंजॉय करेंगे। आप कहोगे फुट सर तो पैर होता है, और तो पैर के अलावा इसका क्या मतलब होता है, चेक कर लेते हैं। आते हैं, शुरू करते हैं। फोर्स और फोर्सेज। जब हम फोर्स की बात करते हैं तो पहला मतलब तो इसका बल है, शारीरिक या भौतिक बल, फिजिकल स्ट्रेंथ ऑफ पावर, ठीक है, अ लॉट ऑफ फोर्स, ठीक है। सेकंड मतलब जो है यूजुअली सिंगुलर, विशेष उद्देश्य के लिए प्रशिक्षित लोग, बल, the company sales force, the quality of the teaching force. तो किसी उद्देश्य के लिए जो हम आ, एक ग्रुप की टुकड़ी बना टुकड़ी बना देते हैं, a group of people train for a particular purpose, ठीक है। लेकिन जब हम फोर्सेज की बात करते हैं तो केवल इसका मतलब सैन्य बलों के लिए आता है, आर्म्ड फोर्स नहीं होगा, आर्म्ड फोर्सेज। ट्रूप्स है, आर्मी है, एयरफोर्स है, नेवी है, पुलिस है, तो पुलिस फोर्स आ, अगर हम बोलते हैं तो पुलिस बल ये हो जाएगा। और फोर्सेज का मतलब केवल यही आएगा, फोर्सेज का मतलब फिजिकल जो पावर है आपकी, फिजिकल स्ट्रेंथ है, आ, उस मीनिंग में इसका यूज नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो फोर्स और फोर्सेज में क्लियर है, फोर्सेज का मतलब केवल एक ही है। कुछ केसेज में आपको दो से ज्यादा मीनिंग भी दिखाई शायद पड़ जाए। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड आता है प्यूपिल।
और पीपल्स भी है। तो जब हम पीपल की बात करते हैं तो इसका मतलब जो है ये प्लूरल नंबर है और इसका मतलब होता है लोग, जिनको हम कह सकते हैं persons. There are many people in the party, party में कई लोग हैं, बिल्कुल ठीक है, ये वाला मीनिंग तो आपने बचपन से पढ़ा है, लेकिन ये एक सिंगुलर नंबर भी है और तब इसका मतलब होता है country, a nation. India is a tolerant people. अगर मैं कहता हूं सेंटेंस लिख दूं, India is a tolerant people, तो एक भारत एक सहनशील लोग नहीं, देश है, देश है। और जब हम इसका प्लूरल नंबर पीपल्स यूज करते हैं तो डेफिनेटली फर्स्ट मीनिंग में तो नहीं आएगा, फिर वो सेकंड मीनिंग में आता है और इसका मतलब क्या होता है, नेशंस, नेशंस, ठीक है। अब कल, कल एक एरर ये हो सकती है कि मैनी के साथ हम लोग क्या लगाएं, मैनी के साथ पीपल लगाएं, ये भी सही है। इसका मतलब क्या होगा, कई लोग। अब पूरे सेंटेंस को देखकर आप पता कर सकते हैं कि इसे किस कॉन्टेक्स्ट में यूज किया जा रहा है। आ, और हम आ, ये भी लगा सकते हैं मैनी पीपल्स, इसका मतलब क्या हो जाएगा, कई देश। इसका मतलब क्या हो जाएगा, कई लोग, ये कई देश। अब ठीक है, इंटरेस्टिंग है, कोई बहुत डिफिकल्ट एस्पेक्ट नहीं है इसमें ये। तो अभी हम लोगों ने फोर्स और फोर्सेस देखा, हम अब हम लोग पीपल और पीपल्स देख रहे हैं। और India is a tolerant people, और कंट्री और नेशन तो हम काफ़ी यूज करते हैं, कुछ नया भी सीख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो है इशू। अब इशू जो है आ, इसका मतलब मुद्दा या समस्या। व्हाट इज योर इशू, आपका क्या, क्या इशू प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है। लेकिन इसका सेकंड मीनिंग है वो है संतान, चिल्ड्रन। और इस केस में हम ऑफ स्प्रिंग भी लाते हैं, ऑफ स्प्रिंग जो सिंगुलर भी है प्लूरल भी है। ऑफ स्प्रिंग, ये जो एस और पी लिखा है ये इस वर्ड को लिए लिखा हुआ है, इसका मतलब है ऑफ स्प्रिंग के साथ एच भी लगा सकते हैं और आर भी लगा सकते हैं, आर भी लगा सकते हैं। अब जब हम इश्यूज की बात करेंगे तो केवल जो है इसका मतलब मुद्दे होगा। अगर हम संतान की बात करेंगे तो केवल इशू आएगा, ठीक है, केवल आ, संतान की बात करेंगे, बच्चों की बात करेंगे, किसी के बच्चे जो है उनके लिए इश्यूज नहीं आएगा। I have five issue, I have five issue, I have one issue, मेरा एक बच्चा है। आई हैव टू इशू, मेरे दो बच्चे हैं। अगर मैं बोलता हूं this couple is issueless, this couple is issueless, तो इसका मतलब ये नमक निकाल लीजिएगा कि इन, इन दंपत्ति के बीच में कोई मुद्दा नहीं है, कोई समस्या नहीं है। आ, ये जो कपल है, ये जोड़ा जो है, पति पत्नी है, ये निसंतान है, जिसे हम चाइल्डलेस बोलते हैं। चाइल्डलेस थोड़ा बोलना आ, थोड़ा सा इंसल्टिंग होता है, स्पेशली महिला के लिए, जिसे समाज में बांझ या बंजर भी कई बार कह दिया जाता है, वो सही नहीं है। तो दिस लेडी इज इशूलेस, इस, इस महिला का कोई बालक नहीं है, कोई बच्चा नहीं है, ठीक है, निसंतान, इशूलेस, ठीक है। और अगर मुद्दों की बात आएगी तब हम इश्यूज का प्रयोग करेंगे। आगे बढ़ते हैं, आप फुट और फीट। जब हम फुट की बात करते हैं तो पार्ट ऑफ द बॉडी है पैर है, लेकिन जब हम आ, इसको बात करते हैं प्लूरल नंबर में तब है पैदल सेना, जिसको हम आज इन्फेंट्री की तरह यूज करते हैं, soldiers who fight on foot. लेकिन जब फीट की बात करेंगे तो इसका प्लूरल नंबर तो नहीं बनेगा, प्लूरल नंबर तो सिंगुलर का ही बना सकते हो, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, पैर, पार्ट्स ऑफ द बॉडी। तो फुट का मतलब क्या है, foot are ready to attack, foot are ready. अब पैर हमला करने के लिए तैयार नहीं है, आ, पैदल सेना जो है हमला करने के लिए तैयार है। Subject verb agreement, pronoun antecedent agreement, ये कुछ ऐसी चीजें हैं, नॉर्मली बॉय गर्ल टीचर इनका तो नंबर हम पता कर लेते हैं, लेकिन ऐसे केसेज में इनका नंबर पता करना बहुत मुश्किल होता है। तो Noun का जो आस्पेक्ट हम सीख रहे हैं, यहाँ से एक सब ब्रांच जाएगी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की तरह जो हम कर चुके हैं, और एक निकल जाएगी प्रोनाउन एंटीसीडेंट एग्रीमेंट जो कि प्रोनाउन की एरर्स का एक डोमिनेंट पार्ट है, उधर चला जाएगा। और ऑफ कोर्स ये Noun में तो रहेगा ही रहेगा। नेक्स्ट लाते हैं हॉर्स। आप कहेंगे सर हॉर्स क्या होता है, अब आपको थोड़ा आइडिया मिल चुका होगा। आ, पहला मतलब तो घोड़ा ही है, लेकिन सेकंड मतलब जो प्लूरल है उसका मतलब है घुड़सवार सेना, cavalry, soldiers who fight on horses specially in the past, ठीक है। कैवलरी के बारे में बात करा है, और ये मीनिंग जो है बख्तरबंद सेना भी है। अब इसके लिए हॉर्स नहीं आएगा, ये कैवलरी का ही सेकंड मीनिंग है, ये हॉर्स का सेकंड मीनिंग नहीं है। तो आजकल घुड़सवार सेना का यूज क्योंकि नहीं किया जाता, तो कैवलरी का यूज हम बख्तरबंद सेना जो कि बहुत ही आर्मर्ड एरिया में मतलब करते हैं, टैंक्स का यूज करते हैं, आर्मर्ड व्हीकल्स या आर्मर्ड वेपन्स का यूज करते हैं, आ, इसके लिए आता है कैवलरी। अब जब हम हॉर्सेज की बात करेंगे तो डेफिनेटली पहले मीनिंग में ही बनेगा प्लूरल नंबर, और तब हो जाएगा एनिमल्स, घोड़े। फुट को हमने देखा पैदल सेना, हॉर्स को देखा घुड़सवार सेना। अब हम आते हैं, ये थोड़ा सा गुड टू नो में डाला मैंने, आर्टिलरी, कैवलरी और इन्फेंट्री। अभी आपने आर्टिलरी तो नहीं देखा, large guns either on wheels और फिक्स्ड, फिक्स्ड होती है आर्टिलरी ये होती है। The artillery the part of army that uses large guns, artillery को उसको बोलते हैं। Cavalry घुड़सवार सेना या बख्तरबंद सेना, और इन्फेंट्री आपकी पैदल सेना, जिसे हम लोगों ने फुट नाम दिया था और इस वाले मीनिंग में हमने नाम दिया था, इसको वर्ड दिया था, नाम नहीं Noun दिया था। आ, इस केस में हमने Noun दिया था फुट और इस केस में हमने जो Noun दिया था वो था इसको हॉर्स। और इन दोनों केसेज में हॉर्स और फुट जो है प्लूरल नंबर है, दोनों के साथ आर का प्रयोग किया जाएगा। अगर एक वर्ब का यूज किया जाए, इज आएगा या आर आएगा तब, ठीक है। गेन, अब गेन नॉर्मली तो एक्चुअली एक Noun की तरह यूज किया, कम होता है, वर्ब की तरह यूज किया जाता है, लेकिन आपने सुना होगा नो प्रॉफिट नो लॉस, तो वहां पे दोनों Noun है और इसी तरीके से हम इसका यूज भी Noun के रूप में कर सकते हैं। गेन का मतलब है बढ़ोतरी या सुधार, कुछ गेन हुआ है, कुछ इंक्रीज हुआ है, कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है। और सेकंड मीनिंग जो है वो प्रॉफिट, प्रॉफिट है। और भाई गेन, आज का गेन क्या है, लेकिन जब हम गेन्स की बात करेंगे तो केवल प्रॉफिट ही मतलब आएगा। अब गेन्स का मतलब कभी भी इंप्रूवमेंट्स या इंक्रीजेज नहीं होगा, बढ़ोतरी या सुधारों के लिए नहीं आएगा, वो गेन ही आएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट में आते हैं प्रैक्टिस। प्रैक्टिस एक Noun की तरह, एक तो अभ्यास होता है प्रैक्टिस, तो आदत या परंपरा, ये हमारे यहाँ प्रैक्टिस है कि जब भी गेस्ट आता है तो हम उसके पैरों को वॉश करते हैं, ये प्रैक्टिस है। अ हैबिट, हैबिट जो होती है वो होती है इंडिविजुअल, आपकी अकेली है तो इंडिविजुअल हैबिट है, लेकिन पूरे समूह की है, पूरे समुदाय की है तो कस्टम है, प्रैक्टिस, ठीक है। और सेकंड है व्यवसाय, और भाई टीचिंग, और आपकी प्रैक्टिस कैसी चल रही है, आपने सुना होगा डॉक्टर्स के लिए, और डॉक्टर्स की प्रैक्टिस कैसी चल रही है, वकीलों के लिए भाई आपकी वकालत कैसी चल रही है, आपकी प्रैक्टिस कैसी चल रही है। तो प्रैक्टिस का मतलब इस वाले केस में नहीं है, आ, मतलब आ, अभ्यास वाले केस में हमने इस मीनिंग में यहाँ पे नहीं लिया, ठीक है ना। जैसे जैसे मैं बोलूँ आपको और, और प्रैक्टिस करनी चाहिए, तो इसमें से कोई मीनिंग नहीं आएगा, ठीक है ना। प्रैक्टिसेज फर्स्ट मीनिंग में केवल आप प्लूरल नंबर में जाएगा। These practices must be abolished, several practices like widow, like sati pratha, child marriages, इनको हम लोगों ने uh, खत्म कर दिया, तो प्रैक्टिसेज। नेक्स्ट वर्ड जो है वुड। वुड ऑफ कोर्स लकड़ी होता है, लकड़ी मैंने टिम्बर लिख दिया है। टिम्बर का मतलब होता है इमारती लकड़ी, आ, वो लकड़ी जिससे कि हम जो है दरवाजे खिड़की बना सकते हैं, लकड़ी लिखा हुआ है। और अगर ये काउंटेबल Noun के रूप में लगाया जाए तो इसको फॉरेस्ट कहते हैं, जंगल। लेकिन ये वास्तव में एक जंगल नहीं होता। आप अपने शहर में जाएं और कोई भी ऐसी जगह जहां पेड़ पौधे बहुत ज्यादा हैं, उस जगह को वुड कहा जाता है।
तो an area of tree smaller than a forest. ये फॉरेस्ट में आपको मिल जाएंगे वाइल्ड एनिमल्स, लेपर्ड मिल जाएगा, टाइगर मिल जाएगा, स्नेक्स मिलेंगे, लेकिन वुड में स्नेक मिल सकते हैं, लेकिन आप कहीं, अ, वुल मिल जा, ये फॉक्स मिल जाएगी वहाँ पे, आपको वॉल्फ मिल जाएगा, लेपर्ड, टाइगर, लायन मिल जाएंगे, तो वुल में, वुड में नहीं मिलेंगे। तो दिल्ली में बहुत वुड्स है, बहुत वुड्स है। वुड्स का मतलब केवल फॉरेस्ट मैंने लिखा हुआ है, लेकिन ये वास्तव में फॉरेस्ट नहीं होते, एक वैसा इलाका, एक, एक वो इलाका जहां पर पेड़ बहुत है, ठीक है। तो अपने अपने एरिया में देखिएगा, army area, army cantonment area जो होते हैं वहाँ पे वुड्स होते हैं, वहाँ पे पेड़ बहुत सारे होते हैं। इनफैक्ट ये फॉरेस्ट नहीं होते। तो वुड अनकाउंटेबल Noun लकड़ी है, और, आ, इसमें ये सिंगुलर नंबर है, काउंटेबल Noun है, फॉरेस्ट जंगल, आ, जो मैंने समझाया, एक इलाका, एक क्षेत्र जहां पर पेड़ बहुत होते हैं, और वुड्स केवल फॉरेस्ट के लिए आएगा। अब वॉक इन द वुड्स। वुडेड और वुडन, इसका इस ग्रुप से कोई मतलब नहीं है, आ, ये केवल दो एडजेक्टिव हैं। अब वुडेड और वुडन, आ, देखेंगे, वुडेड का मतलब जो होता है, आ, लकड़ी पेड़ों से भ-, घिरा हुआ, अ थिकली वुडेड एरिया, लकड़ी नहीं। अब वुडन लकड़ी से बना हुआ, अब वुडन बॉक्स। अब वुडेड एरिया मतलब क्या होगा, जहां पे बहुत पेड़ों से घिरा हुआ एरिया है। अब क्योंकि, आ, कंफ्यूजिंग वर्ड्स काफी आते हैं, आप क्लोज टच ले लीजिए, आप फिलर्स ले लीजिए, तो मेरे समझाने के बाद या किसी के समझाने के बाद समझ में आया तो ऑफकोर्स वो भी गलत तरीका नहीं है। लेकिन जो प्रॉब्लम है एग्जाम्स में, हमारे पास क्वेश्चंस ही दिए जाएंगे, क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं होंगे, तो वहां पर आपको इसे खुद समझना पड़ेगा। तो वुडेड पेड़ों से घिरा हुआ, वुडन लकड़ी से बना हुआ, अब वुडन फ्लोर लकड़ी से बना हुआ फ्लोर है, वुडन डोर लकड़ी से बना हुआ डोर है। घर में देखिए कैसा, वुडेड नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट दो एडजेक्टिव हमारे पास और भी हैं, सिमिलर साउंडिंग वर्ड्स मैं लेता रहता हूँ बीच बीच में, वुलन एंड वुली। वुल आप जानते हैं, वुल ऊन के लिए आता है, तो वुलन जो होगा अमेरिकन में सिंगल एल आता है, अमेरिकन इंग्लिश में सिंगल एल आता है, और हम लोग जो फॉलो करते हैं वो फॉलो करते हैं ब्रिटिश इंग्लिश वुली। तो woollen made of wool, woollen blanket, woollen cloth, ऊन के बने हुआ, uh, कंबल, ऊन के बने हुए कपड़े। ना वुलन का मतलब ये भी है, uh, ऊन से संबंधित, involve in making cloth from wool. तो द वुलन इंडस्ट्री, जहां पे ऊन से कपड़े बनाए जाते हैं। अब वुली जो है ये ऊन के जैसा, लाइक वुल, वुली मंकीज ऊन की तरह लग रहे हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट से। अब इसका जो एक मतलब है वो बड़ा अलग है, कंफ्यूजिंग, दोनों केस में देखिएगा, सॉरी कंफ्यूज्ड, भ्रमित। अगर एक व्यक्ति जो है, आ, वुली है, कंफ्यूज्ड है, अगर एक आर्ग्यूमेंट या स्टेटमेंट वुली है तो, आ, नॉट क्लियरली एक्सप्रेस्ड, Not clearly express, जिसको ढंग से एक्सप्रेस नहीं किया गया है। तो वुली आर्ग्यूमेंट्स पता नहीं है क्या कहना चाह रहा है। You should challenge any vague and woolly replies, कोई भी रिप्लाई जो भ्रमित करने वाली है। सॉरी, इसमें आप एक काम करेंगे, इस वाले केस में आप लगाइए कंफ्यूजिंग, भ्रमित करने वाला, ठीक है, और ये सही है। ये व्यक्ति कहना क्या चाह रहा है समझ में नहीं आ रहा, he is woolly and this argument is woolly. ये आर्ग्यूमेंट भ्रमित नहीं है, ये आर्ग्यूमेंट हमें भ्रमित कर रहा है, कंफ्यूजिंग है, भ्रमित करने वाला, ठीक है। तो इस वाले को आप अपने नोट्स में चेंज कर लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे, लाइट और लाइट्स। लाइट आप प्रकाश और रोशनी, इस रूम में बहुत लाइट है तो आ, ये अनकाउंटेबल Noun है, आप ऐसा नहीं बोल सकते एक लाइट है दो लाइट है, लेकिन आप बल्ब को तो काउंट कर सकते हैं। A thing that produces light, bulb है, ट्यूब लाइट है, इनको तो काउंट कर सकते हैं। इस रूम में दो बल्ब्स हैं, इस रूम में तीन बल्ब्स हैं। तो जब हम लाइट्स की बात कर रहे हैं तो प्रकाश और रोशनी अनकाउंटेबल Noun है, इसका प्लूरल नंबर तो बनेगा नहीं। तो लाइट्स का मतलब क्या होगा, बल्ब्स, ट्यूब लाइट्स, लैंप्स मैंने लिख दिया है यहाँ पे, बल्ब्स या ट्यूब लाइट्स होगा, जो भी चीज लाइट प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो हमने ग्रुप जी भी देखा है यहाँ पे, और इसमें फोर्स, फोर्सेज, पीपल, पीपल्स, इशू, संतान, मुद्दे, फुट, पैर, पैदल सेना, घोड़ा और घुड़सवार सेना, गेन, इंक्रीज या लाभ और गेन्स केवल लाभ, प्रैक्टिस, प्रैक्टिसेज, हैबिट्स और कस्टम्स के लिए आया, वुड लकड़ी के लिए भी आया, और एक थिकली वुडेड एरिया मतलब जंगल, जंगल जैसा ही क्षेत्र, और लाइट बल्ब के लिए आया। तो हमने ग्रुप जी को यहाँ पे देखा। तो इस वीडियो में हमने अभी तक दो ग्रुप डिस्कस किए हैं, और जो ग्रुप एच आएगा ये ग्रुप जी में क्या है, सिंगुलर में दो मीनिंग है, प्लूरल में एक है, और ग्रुप एच जो है सिंगुलर में एक मीनिंग है और प्लूरल में दो मीनिंग है। कुछ केसेस में ये नंबर चेंज भी हो सकता है। तो ग्रुप एच को जो है हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। आ, तब तक आप इस चीज़ को एंजॉय करिए। Thank you very much, bye bye, bye bye, happy learning.